Hello friends, welcome to our YouTube channel Brain4Code Learning. तो आज का जो हमारा टॉपिक है iOS app development के अंदर, वो है किस तरीके से हमने एक आ, ऐसा व्यू जो है वो क्रिएट करना है ताकि उसको आप किसी ई कॉमर्स एप्लीकेशन डेवलपमेंट के टाइम पे जो है वो यूज़ कर पाएँ। तो ये बेसिकली आपने काफ़ी ई कॉमर्स के रिलेटेड जो वेबसाइट्स हैं उनमें ऐसी लुक जो है आपने देखी होगी। तो इस एग्जांपल के अंदर हम जो टेक्निक यूज़ करेंगे वो करेंगे UI collection view custom layout. तो इसमें हमने जो कस्टम सेल है वो यूज़ किए हैं और साथ में जो फ्लो लेआउट है वो यूज़ किया है और जो डायरेक्शन रखी है हमने वर्टिकल रखी है। तो चलिए यहाँ पे आप देख पा रहे हैं मेरे पास एक लाइव रनिंग एग्जांपल है सिमुलेटर के अंदर। पहले मैं आपको उसकी वर्किंग बता देता हूँ, फिर मैं आपको बताऊंगा कैसे आप बड़े ही इजी और सिंपल वे के साथ इस तरीके की जो एग्जांपल्स हैं वो अपने iOS devices के लिए जो है वो आप Xcode के अंदर स्विफ्ट की हेल्प के साथ जो है वो आप डेवलप कर पाएंगे। तो चलिए यहाँ पे आप देख पा रहे हैं सिमुलेटर के अंदर मेरे पास स्क्रोलेबल लिस्ट ऑफ आइटम्स हैं यहाँ पे, और इन्हें मैंने Collection View की हेल्प के साथ एज ए grid व्यू के अंदर जो है वो डिस्प्ले करवाया हुआ है। तो ये ग्रिड बेसिकली हर रो के अंदर मैंने तीन कॉलम जो हैं वो क्रिएट किए हैं और उनमें जो है पर्टिकुलर कैटेगरी जो है वो डिस्प्ले करवाई है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ऊपर टाइटल बार के अंदर मैंने लिखा है कैटेगरीज लिस्ट और साथ में यहाँ पे appliances, beauty, electronics, fashion, flights, food, furniture, gift card, home, इस तरीके से मैंने जो कैटेगरीज हैं वो डेवलप की हैं। तो ये जो व्यू है ये आपने किस तरीके से डेवलप करना है वो आज हम सीखेंगे और आने वाले दिनों में जो वीडियोस हम लेके आएंगे उसमें मैं आपको बताऊंगा कैसे आप अगर किसी पर्टिकुलर कैटेगरी को सिलेक्ट करते हैं तो उसके रिलेटेड जो प्रोडक्ट्स हैं वो टेबल व्यू के अंदर आपने किस तरीके से डिस्प्ले करवाने हैं। तो चलिए ये वाला व्यू जो आपने क्रिएट करना है आज बड़ा ही ईजी और सिंपल है। वीडियो को शुरू से लेके लास्ट तक आप जरूर ध्यान से देखिए। प्रैक्टिकली डेवलप करने से पहले आपको थ्योरेटिकली थोड़ी सी टर्म्स के बारे में नॉलेज जो है वो होनी चाहिए। तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि UI collection view basically एक iOS के अंदर बिल्ट इन क्लास है जिसको डिज़ाइन किया गया है ताकि आप कलेक्शन ऑफ डेटा आइटम्स को मैनेज करवा पाएँ ऑर्डर्ड फॉर्म के अंदर और उन्हें प्रेजेंट कर पाएँ एक कस्टमाइजेबल लेआउट के अंदर। तो Collection View जो है वो हमें एक फ्लेक्सिबल वे प्रोवाइड करता है जिसकी हेल्प के साथ आप डेटा को बड़े अच्छे वे के साथ प्रेजेंट कर सकते हैं यूज़र को। तो ये जो UICollectionView है ये सिमिलर उसी तरीके से वर्क करता है जैसे हमारा टेबल व्यू वर्क करता है। टेबल व्यू जैसे किसी डेटा सोर्स से डेटा लेके उसको डिस्प्ले करवाता है और उसी तरीके से Collection View भी किसी डेटा सोर्स से डेटा लेके उसे डिस्प्ले करवाता है as a combination of cell layout and supplementary view. तो चलिए, अगर कहीं पे भी आपको डेटा को ग्रिड की फॉर्म के अंदर या फिर Custom Layout की फॉर्म के अंदर डिस्प्ले करवाने की ज़रूरत पड़े तो तब आप जो है वो Collection View को यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए अब हम देखेंगे प्रैक्टिकली इस एग्जाम्पल को हमने कैसे डेवलप करना है। तो सबसे पहले इस प्रोजेक्ट को मैं स्टॉप कर देता हूँ। इस पूरे प्रोजेक्ट को हम क्लोज कर देते हैं क्योंकि एक नए प्रोजेक्ट के साथ शुरुआत करेंगे और देखेंगे कैसे हमने शुरू से लेके एंड तक जो है एग्जाम्पल को डेवलप करना है। तो फ्रेंड्स Students, यहाँ पे मैं आपको बताना चाहता हूँ, अगर आप चैनल के ऊपर नए हैं, चैनल की वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस चैनल के ऊपर हम डेली प्रोग्रामिंग के रिलेटेड जो video tutorial ट्यूटोरियल्स हैं उनके सबसे बढ़िया जो मेथड्स हैं वो अपलोड करते रहते हैं, जिससे आपको प्रोग्रामिंग सीखने और समझने में काफ़ी हेल्प मिलेगी। और साथ में कहीं पे आपको कोई दिक्कत, कोई परेशानी, कोई प्रॉब्लम आती है तो आप हमें यूट्यूब पे कमेंट कर सकते हैं या फिर हमें डायरेक्टली ईमेल भेज सकते हैं। हम कोशिश करेंगे कि आपका जो सोल्यूशन है प्रॉब्लम का वो जल्द से जल्द पहुंचाने की कोशिश ज़रूर करेंगे हम। तो यहाँ पे हम एक नया प्रोजेक्ट शुरू करते हैं, फाइल न्यू प्रोजेक्ट। यहाँ पे सिंगल व्यू ऐप को डेवलप करेंगे। अब आपने प्रोडक्ट नेम के अंदर आज के एग्जांपल का जो नेम है वो लिखना है, तो मैं यहाँ पे अपने और से एक एग्जांपल का नेम जो है वो लिख देता हूँ, ecommerce app like Flipkart. तो फ्लिपकार्ट की तरह ही हम जो है इस एग्जांपल को डेवलप करेंगे। जो बाकी सेटिंग्स हैं वो आपने डिफ़ॉल्ट रहने देनी है। जो लैंग्वेज हम यूज़ करेंगे आज की एग्जांपल के लिए वो है स्विफ्ट, और मैं नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करता हूँ। अब आपने अपने लैपटॉप के अंदर कहीं पे भी एक फ़ोल्डर जो है वो क्रिएट कर देना है, ताकि आज की एग्जांपल का जो सोर्स कोड है उस पर्टिकुलर फोल्डर के अंदर जो है वो सेव हो पाए। तो मैंने इस नेम से एक फोल्डर क्रिएट कर दिया है और उस फोल्डर के अंदर पूरा प्रोजेक्ट जो है वो क्रिएट कर दिया है। अब आप देख पा रहे हैं, अगर मैं आपको बिल्ड सेटिंग्स के अंदर दिखाऊं तो जो आज का मैंने एग्जांपल के अंदर जो स्विफ्ट यूज़ की है उसका जो वर्जन है वो है 5, और जो XCode का मेरे पास वर्जन है वो है 10.2.1, और जो मेरे पास लैपटॉप है ये है मैकबुक एयर।
तो चलिए डेवलपमेंट शुरू करते हैं। सबसे पहले आपने मेन डॉट स्टोरी बोर्ड के अंदर जाना है और इसका जो ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस है वो यहाँ पे आपने रेडी करना है। तो इस स्टोरी बोर्ड के ऊपर क्लिक करेंगे, इस व्यू को सिलेक्ट करेंगे, एट्रीब्यूट इंस्पेक्टर के अंदर जाएंगे और यहाँ से इसका जो बैकग्राउंड कलर है वो आप कोई भी यहाँ पे सेट कर सकते हैं। मैं यहाँ पे येलो कलर जो है वो यहाँ पे सेट कर देता हूँ। अब आपने नेक्स्ट स्टेप पे क्या करना है, अब हमने इस आ, टेबल व्यू के अंदर आ, इस सॉरी यहाँ पे स्टोरी बोर्ड के अंदर हमने Collection View जो है वो ऐड करना है। तो मैं यहाँ पे Collection View को ऐड करता हूँ। तो अब मैं चाहता हूँ कि ये जो Collection View है ये सारी की सारी जो मोबाइल स्क्रीन है उसको कवर अप कर पाए। तो उसके लिए मैं कंस्ट्रेंट जो है वो अप्लाई करता हूँ यहाँ से, और चारों साइडों पे आपने ज़ीरो ज़ीरो जो है वो ऐड करना है और इसको ऐड करना है एज ए कंस्ट्रेंट। तो चलिए मेरे कंस्ट्रेंट्स ऐड हो चुके हैं। अब आपने इस Collection View को सिलेक्ट करना है, साइज़ इंस्पेक्टर के अंदर जाना है और यहाँ पे जो सेल का साइज़ है वो आपने खुद से प्रोवाइड करना है 150 बाय 190। तो ये सेल का साइज़ मैंने सेट कर दिया है। अब आपने यहाँ पे, क्योंकि हर एक सेल के आ, चारों साइडों पे आपने थोड़ी सी पैडिंग प्रोवाइड करनी है ताकि स्पेस जो है दो सेल्स के बीच में बन पाए। तो उसके लिए मैं जो सेक्शन इनसेट है यहाँ पे टॉप पे 5, बॉटम पे 5, लेफ्ट पे 5, राइट पे 5, वो इस तरीके से जो है वो ऐड करूँगा। अब आपने इस Collection View को एक्सपेंड करना है और इसके अंदर जो Collection View सेल है इसको सिलेक्ट करना है और इसका जो साइज़ है वो कस्टम करके देखना है क्या वो भी 150 बाय 190 है, तो बिल्कुल इसी तरीके से होगा। तो चलिए अब आपने एट्रीब्यूट इंस्पेक्टर के अंदर आ, हाँ जाना है। आइडेंटिफायर के अंदर आपने कोई भी नेम प्रोवाइड करना है सेल। तो मैंने यहाँ पे सेल लिखा है, इस इसी नेम को मैं जो है वो कोडिंग के अंदर यूज़ करूँगा। जब मैं कोडिंग के अंदर इसको यूज़ करूँगा तब मैं आपको बताऊँगा किस तरीके से इस नेम को आपने यूज़ करना है। तो चलिए अब आपने करना क्या है, क्योंकि हम आ, जो अपनी एग्जांपल है उसके अंदर एक इमेज और साथ में यहाँ पे एक लेबल, दो चीज़ें जो है वो डिस्प्ले करवाना चाहते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे लाइब्रेरी के थ्रू मैं एक इमेज जो आ, इसको ड्रैग एंड ड्रॉप करता हूँ इस Collection View सेल के अंदर, इसको थोड़ा सा रीसाइज करते हैं। और अब मैं जो है साइज़ इंस्पेक्टर के थ्रू इसकी जो विड्थ है, इस इमेज व्यू की जो विड्थ है 120 और इसकी जो हाइट है वो भी 120 जो है वो मैं कर देता हूँ। और इसको थोड़ा सा सेंटर में लेके आता हूँ। वर्टिकली इसको थोड़ा सा आ, आप सॉरी हॉरिजेंटली आप इसको जो है वो सेंटर में कर दें।
अब मैं आ, इसके ऊपर एक इमेज लगा के देखूंगा तो आपके पास जो है वो इमेजेस जो है वो कैटेगरीज के रिलेटेड जो है वो होनी चाहिए। तो मैंने यहाँ पे पहले से ही जो इमेजेस हैं वो डाउनलोड करके रखी हुई हैं, इस तरीके से इंटरनेट से डाउनलोड की हैं। तो सारी ही इमेजेस जो हैं वो पीएनजी फॉर्मेट में फॉर्मेट के अंदर है। एक मेरी जेपीजी है यहाँ पे, क्योंकि मुझे पीएनजी की मिली नहीं वो इमेज, तो मैंने यहाँ पे जेपीजी ले ली है। और यहाँ पे आप देखेंगे तो हर एक इमेज का जो साइज़ है वो यहाँ पे आप देख सकते हैं किस तरीके से है, डिफरेंट है। बाद में हम जो है इमेज व्यू के थ्रू इन सभी इमेजेस का जो साइज़ है वो एक सा बनाएंगे, वो मैं आपको बताऊंगा कैसे बनाना है। तो इस तरीके की इमेजेस जो हैं वो आप पहले से ही जो है वो आप डाउनलोड करके अपने लैपटॉप के अंदर जो है वो रख लें किसी फोल्डर के अंदर। अब इन्हीं सारी इमेजेस को आपने अपने प्रोजेक्ट के अंदर जो है वो एम्बेड करना है। तो उसके लिए असेस्ट फोल्डर को सिलेक्ट करेंगे यहाँ से, और इसके अंदर सभी इमेजेस को आपने सिलेक्ट करना है और इन्हें ड्रैग एंड ड्रॉप करना है ऐप आइकॉन के नीचे। तो चलिए इमेजेस मेरी जो है वो यहाँ पे सारी आ चुकी हैं प्रोजेक्ट के अंदर। तो अब मैं करूँगा क्या, यहाँ पे मेन डॉट स्टोरी बोर्ड के अंदर जाता हूँ और इस इमेज व्यू के अंदर कोई एक इमेज बाय डिफ़ॉल्ट लगा के देख लेता हूँ क्या वो प्रॉपरली डिस्प्ले हो पाती है। तो मैं यहाँ पे अप्लाइंसेस को ऐड कर देता हूँ। आपने यहाँ पे जो कंटेंट मोड है वो आपने रखना है एस्पेक्ट फील्ड फिट, तो बाय डिफ़ॉल्ट यही है, इसी को इस तरीके से ही रहने देना है। अब आपने करना क्या है, अब आपने इस लाइब्रेरी के थ्रू एक लेबल जो है वो ड्रैग एंड ड्रॉप करना है अपने स्टोरी बोर्ड के ऊपर। चलिए यहाँ पे इसको मैं थोड़ा सा सेंटर में कर देता हूँ। अब मैं इसको इस तरीके से लेके आता हूँ और इसकी जो विड्थ है वो इंक्रीज़ कर देता हूँ और यहाँ पे भी इसकी जो विड्थ है वो इंक्रीज़ कर देते हैं, इसको सेंटर में कर देते हैं और इसका जो फॉन्ट है वो 15 में कर देता हूँ। और यहाँ से इसको जो है आ, इसका जो स्टाइल है फॉन्ट से इसका स्टाइल जो है वो बोल्ड कर देता हूँ और इसको डन कर देता हूँ। तो चलिए यहाँ पे मैं लिख के देख लेता हूँ क्या डेटा प्रॉपरली डिस्प्ले हो पाता है। तो अप्लाइंसेस जो है वो मेरे आ, जो लेबल है वो प्रॉपरली यहाँ पे सेट हो चुका है। अब आपने करना क्या है, अब आपने इनके जो कंस्ट्रेंट्स हैं वो सेट करने हैं। इस इमेज को सिलेक्ट कीजिए, इस लेबल को सिलेक्ट कीजिए और कीबोर्ड के ऊपर शिफ्ट प्रेस कीजिए ताकि आप मल्टीपल यूआई एलिमेंट को एक साथ जो है वो सिलेक्ट कर पाएँ। अब आपने यहाँ पे क्लिक करना है रिजॉल्व ऑटो लेआउट इश्यूज, तो इसके अंदर आपने ऐड मिसिंग कंस्ट्रेंट्स जो है वो ऐड कर देना है। तो ऑटोमेटिकली जो कंस्ट्रेंट्स हैं वो यहाँ पे जो है वो निकल के आएंगे, अप्लाई हो जाएंगे। तो अप्लाई हो चुके हैं इसके ऊपर।
अब आपने करना क्या है, नेक्स्ट स्टेप आपने करना है इस Collection View का जो डेलीगेट है और जो डेटा सोर्स है उसको व्यू कंट्रोलर के साथ सेट करना है। तो यहाँ पे आपने Collection View को सिलेक्ट करना है, कंट्रोल की को प्रेस करना है और इसे ड्रैग एंड ड्रॉप करना है व्यू कंट्रोलर के ऊपर। यहाँ पे आपने डेटा सोर्स को सिलेक्ट करना है और फिर से कंट्रोल की को प्रेस करते हुए इसे ड्रैग एंड ड्रॉप करना है व्यू कंट्रोलर के ऊपर। यहाँ पे आपने सिलेक्ट करना है डेलीगेट। तो डेटा सोर्स और डेलीगेट दोनों ही सेट हो चुके हैं। अब आपने इस Collection View सेल के अंदर जो इमेज है और साथ में जो लेबल है, इसका जो आईबी आउटलेट है वो आपने किसी कस्टम क्लास के अंदर जो है वो क्रिएट करना है। तो वो कस्टम क्लास जो है वो हमें पहले क्रिएट करनी पड़ेगी। तो उसके लिए यहाँ पे क्लिक करते हैं, न्यू फाइल। अब आपने कोकोआ टच क्लास को यहाँ पे ऐड करना है, नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। अब आपने एक चीज़ का ध्यान रखना है, जो क्लास आप यहाँ पे बनाने जा रहे हैं उसकी जो सुपर क्लास है वो कौन सी होनी चाहिए, UI collection view cell class, और जो क्लास का नेम है वो आप कोई भी रख सकते हैं। तो मैं यहाँ पे रख देता हूँ माई Collection View सेल, और इस तरीके से नेम रख के मैं नेक्स्ट पे क्लिक करता हूँ। अब आपने यहाँ पे क्रिएट पे क्लिक करना है। तो मेरी जो कस्टम क्लास है वो यहाँ पे बन चुकी है प्रोजेक्ट के अंदर। आपने इस कस्टम क्लास को जो है वो Collection View सेल के साथ अटैच करना है। तो मेन डॉट स्टोरी बोर्ड के अंदर चलते हैं, Collection View यहाँ पे Collection View है, उसके अंदर जो सेल है इसको सिलेक्ट करेंगे, आइडेंटिटी इंस्पेक्टर के अंदर जाएंगे यहाँ पे, और क्लास के अंदर आपने जैसे ही अपनी जो नई क्लास आपने क्रिएट की है उसका नेम लिखने की कोशिश करेंगे तो पूरा का पूरा नेम अपने आप आ जाएगा। आपने एंटर प्रेस करना है। तो मेरी जो Collection View सेल के साथ जो कस्टम क्लास है वो अटैच हो चुकी है। अब हम जो इस इमेज व्यू और इस लेबल के जो आईबी आउटलेट है वो क्रिएट कर सकते हैं। तो करना क्या है, इसके लिए असिस्टेंट एडिटर जो आप देख पा रहे हैं दो सर्कल यहाँ पे ज्वाइन किए हुए हैं, इसके ऊपर क्लिक करेंगे। बाकी विंडोज़ को मैं यहाँ पे हाइड कर देता हूँ ताकि आईबी आउटलेट कैसे क्रिएट करते हैं वो आप क्लियरली देख पाएँ। तो अब आप यहाँ पे देख पा रहे हैं जो मेरी क्लास है वो है व्यू कंट्रोलर। इसकी जगह पे हमने जो हमारी कस्टम क्लास थी वो यूज़ करनी है। तो उसके लिए ऑटोमेटिक ऑटोमेटिक की जगह पे मैनुअल पे क्लिक करेंगे और यहाँ से जो हमने क्लास क्रिएट की थी नई कस्टम क्लास उसको ओपन करेंगे और ब्रैकेट्स के अंदर आपने इस इमेज व्यू और इस लेबल दोनों का ही जो आईबी आउटलेट है वो क्रिएट करना है। तो सबसे पहले इमेज को सिलेक्ट करते हैं, कंट्रोल की को प्रेस करते हुए कीबोर्ड के ऊपर ड्रैग एंड ड्रॉप करना है my collection view cell class के अंदर। यहाँ पे हम जो इस इमेज व्यू का जो आईबी आउटलेट है उसका नेम प्रोवाइड करेंगे। तो मैं यहाँ पे नेम रख देता हूँ माई इमेज। तो सेम नेम आपने कोडिंग के अंदर यूज़ करना है, आप कोई भी नेम रख सकते हैं। अब आपने इस लेबल को सिलेक्ट करना है, कंट्रोल की को प्रेस करते हुए इसे ड्रैग एंड ड्रॉप करना है और यहाँ पे नेम प्रोवाइड करना है माई लेबल। चलिए इसको भी कनेक्ट कर देते हैं। तो मेरे जो आईबी आउटलेट है वो यहाँ पे बन चुके हैं। अब आपने करना क्या है, स्टैंडर्ड एडिटर के अंदर जाना है। बाकी विंडोज़ को मैं अनहाइड कर देता हूँ यहाँ पे। तो चलिए अब आपने करना क्या है, अब आपने इसको ओपन करना है, इसको एक बार सेव कर देना है इस कस्टम क्लास को। अब हम जो है वो डेटा जो है वो Collection View के अंदर डिस्प्ले करवाना चाहते हैं, तो उसके लिए हमारे पास कोई डेटा सोर्स होना चाहिए। तो डेटा सोर्स को एज ए हम कलेक्शन ऑफ ऑब्जेक्ट्स की फॉर्म के अंदर जो है वो यूज़ करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे एक क्लास जो है वो क्रिएट करते हैं फाइल, और यहाँ पे आपने स्विफ्ट फाइल एक क्रिएट करनी है। नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे और इस स्विफ्ट फाइल का जो नेम है वो आपने रखना है शॉपिंग डेटा। तो आप कोई भी नेम रख सकते हैं। तो यहाँ पे आपको इस फाइल के अंदर एक क्लास जो है वो क्रिएट करनी पड़ेगी। तो मैं यहाँ पे एक क्लास क्रिएट कर देता हूँ शॉपिंग डेटा, और इसके अंदर दो एट्रीब्यूट्स हमने यूज़ करने हैं। सबसे पहले एक लेते हैं कैटेगरी नेम, इसको as a string variable use करेंगे, और एक लेते हैं कैटेगरी इमेज, और इसको भी जो है वो स्ट्रिंग यूज़ करते हैं। अब आपने यहाँ पे एक इनिशियलाइज़र यूज़ करना है, तो मैं यहाँ पे इनिशियलाइज़र यूज़ करता हूँ, और इसके अंदर दो पैरामीटर्स हमने पास करने हैं, सी नेम इसको एज ए स्ट्रिंग, और यहाँ पे सी इमेज इसको भी एज ए स्ट्रिंग जो है वो हम यूज़ करेंगे। तो चलिए अब जो हमारे एक्चुअल पैरामीटर्स हैं, कैटेगरीज नेम, कैटेगरी इमेज, इसको सेट करते हैं जो हमारे पासिंग पैरामीटर्स हैं उनके साथ। Category name equal to C name और category image is equal to C image. तो चलिए इसके साथ सेट कर देते हैं। फ्रेंड्स स्टूडेंट, यहाँ पे हमने जो एक क्लास जो है वो क्रिएट कर दी है। तो चलिए इसको मैं सेव करता हूँ। अब हमने जो है अपने व्यू कंट्रोलर क्लास के अंदर जाना है और इसकी जो बाकी विंडोज़ मैं हाइड कर देता हूँ ताकि कोड आप क्लियरली देख पाएँ। तो यहाँ पे एक आ, हमारे से मिस हो गया है, हमने जो Collection View है इसका जो आईबी आउटलेट है वो भी किस तरीके से क्रिएट करना है वो हमने देखना है। तो उसके लिए असिस्टेंट एडिटर के अंदर चलते हैं। बाकी विंडोज़ को मैं यहाँ पे हाइड कर देता हूँ।
अब आपने यहाँ पे जो क्लास यूज़ करनी है वो करनी है मैनुअल के थ्रू आपने यूज़ करना है व्यू कंट्रोलर, और इस व्यू कंट्रोलर के अंदर आपने इस Collection View को सिलेक्ट करना है यहाँ से, और कंट्रोल की को प्रेस करते हुए ड्रैग एंड ड्रॉप करना है इसे व्यू कंट्रोलर क्लास के अंदर। और अपने जो Collection View का जो आपने आईबी आउटलेट है उसका नेम जो है वो आपने प्रोवाइड करना है। तो मैं यहाँ पे नेम रखूँगा माई Collection View. तो चलिए इसको कनेक्ट कर देते हैं। तो मेरा जो Collection View का आईबी आउटलेट है वो बन चुका है। मैं स्टैंडर्ड एडिटर के अंदर चलता हूँ, बाकी विंडोज़ को अनहाइड कर देता हूँ, एक बार सेव कर देता हूँ प्रोजेक्ट को। व्यू कंट्रोलर क्लास के अंदर चलते हैं और बाकी सेटिंग्स जो है अब हम यहाँ पे करेंगे। तो यहाँ पे हम एक एरे यूज़ करेंगे, कैटेगरी लिस्ट, और ये किस टाइप की होगी एरे, ये हमारी जो क्लास हमने क्रिएट की है उस टाइप की होगी, ब्लैंक एरे होगी। इसके अंदर हम फिल डेटा करेंगे। डेटा फिल करने के लिए कहने का मतलब यहाँ पे ऑब्जेक्ट्स को इस एरे के अंदर ऐड करने के लिए यहाँ पे एक फंक्शन क्रिएट करेंगे, प्राइवेट फंक्शन। नेम कोई भी रख सकते हैं आप, मैं यहाँ पे ले रहा हूँ फिल डेटा। और अब आपने यहाँ पे one by one objects create करने हैं। सबसे पहले कैटेगरी वन, शॉपिंग डेटा, और उसके डिफ़ॉल्ट कंस्ट्रक्टर के थ्रू जो हमने क्रिएट किया था सी नेम पास करना है। तो मैं यहाँ पे करूँगा अप्लाइंसेस। और अब आपने आ, इस अप्लाइंसेस कैटेगरी के रिलेटेड जो इमेज का नेम है वो सेम नेम जैसे हमने यहाँ पे यूज़ किया है अप्लाइंसेस, तो सेम नेम स्मॉल लेटर्स के अंदर आपने यहाँ पे यूज़ करना है सी इमेज के अंदर। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ अप्लाइंसेस। और चलिए कैटेगरी लिस्ट के अंदर इस ऑब्जेक्ट को जो है हम अपेंड करेंगे, ऐड करेंगे इस तरीके से। और हमने अब वन बाय वन हर एक कैटेगरी के लिए एक ऑब्जेक्ट क्रिएट करना है और उसको one by one category list के अंदर जो है वो अपेंड करते जाना है। तो यहाँ पे मैंने कोड जो है वो पहले से टाइप किया हुआ है ताकि थोड़ा सा टाइम हमारे पास यहाँ पे सेव हो, तो वो मैं आपको बता देता हूँ। चलिए यहाँ पे मैं कॉपी पेस्ट करता हूँ अपने कोड को। तो यहाँ पे पेस्ट करते हैं और यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कैटेगरी टू, कैटेगरी थ्री, कैटेगरी फोर, इस तरीके से आ, हमने जो ऑब्जेक्ट्स हैं वो क्रिएट किए हुए हैं। तो यहाँ पे देख लेते हैं क्या दिक्कत है।
यहाँ पे जो सी पिक है इसको मैं सी इमेज कर देता हूँ, क्योंकि कोड जो था मेरा पुराना मैंने सी पिक यूज़ किया था, तो यहाँ पे सभी पे मैं सी इमेज जो है वो कर देता हूँ, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि कोड मैंने पुराना कॉपी पेस्ट किया था अपनी पुरानी एग्जांपल का, तो मैं यहाँ पे इसको जो है वो चेंज कर देता हूँ। तो आपने सभी जगह पे जो है वो सी इमेज ही यूज़ करना है। तो ये देखिए हमने सभी कोड को जो है वो यहाँ पे चेंज कर दिया है। अब हमने इस फिल डेटा को व्यू डिड लोड के अंदर जो है वो कॉल करना है, ताकि जैसे ही आपकी एप्लीकेशन लोड हो तो आपका डेटा जो है वो फिल हो जाना चाहिए। अब हमने जो है वो Collection View को सिंपली इम्प्लीमेंट करना है, बड़ा ही इजी है। मैं एक्सटेंशन वाली टेक्निक को जो है वो यहाँ पे यूज़ करूँगा। तो सभी करली ब्रैकेट्स के बाहर आपने लिखना है एक्सटेंशन व्यू कंट्रोलर, यहाँ पे UI collection view data source, UI collection view delegate, यहाँ पे डेटा सोर्स कर देते हैं, और यहाँ पे UICollectionViewDelegateFlowLayout। तो इस तरीके से तीन protocols आपने यूज़ करने हैं। तो मैं यहाँ पे आपको एक टिप प्रोवाइड करना चाहता हूँ कि जब भी आपने protocols को यूज़ करना है तो उस protocols को कंफर्म करने के लिए आपको उनके जो कंपलसरी मेथड्स हैं वो कोड करने पड़ेंगे। तो यहाँ पे मैं जैसे ही फिक्स के ऊपर क्लिक करूँगा तो आप देख पा रहे हैं जो कंपलसरी मेथड है उनका जो स्केलेटन है वो यहाँ पे बन चुका है। इनको कोड करना कंपलसरी है हमारे के लिए, हमारे लिए। इसके अलावा भी आप जो है वो जो आप चाहते हैं इम्प्लीमेंट करना मेथड्स, वो आप इम्प्लीमेंट कर सकते हैं, मगर ये वाले दो मेथड्स इम्प्लीमेंट करना कंपलसरी हैं। तो यहाँ पे सबसे पहला है नंबर ऑफ़ आइटम्स जो हैं वो कितनी होने चाहिए Collection View के अंदर। तो बाय डिफ़ॉल्ट जो सेक्शन है वो हम एक ही यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे नंबर ऑफ़ आइटम्स किसके ऊपर डिपेंड करेंगी, यहाँ पे हम रिटर्न करेंगे कैटेगरी लिस्ट के अंदर जितने नंबर ऑफ़ एलिमेंट्स होंगे उतनी नंबर ऑफ़ जो आइटम्स हैं वो हमारी Collection View के अंदर जो है वो होंगी। अब हम हर एक जो हमारा Collection View के अंदर हर एक सेल है उसके अंदर डेटा किस तरीके से फिल करना है, तो उसके लिए हम जो cell for row, cell for item at इस तरीके का जो पैरामीटराइज मेथड है वो कोड करेंगे। तो किस तरीके से कोड करना है वो आप देख लें। यहाँ पे my collection view dot dequeue reusable cell method call करेंगे। यहाँ पे विद रीयूज आइडेंटिफायर के अंदर सेल लिखेंगे। तो यहाँ पे सेल क्यों यूज़ किया, क्योंकि हमने जो यहाँ पे आइडेंटिफायर का नेम था वो हमने यहाँ पे लिया था सेल, तो सेम नेम हम कोडिंग के अंदर जो है वो यूज़ करेंगे। तो इसीलिए मैंने कोडिंग के अंदर सेल यूज़ किया नेम आइडेंटिफायर का। तो यहाँ पे फॉर के इंडेक्स पाथ यहाँ पे टाइप करेंगे, उसको टाइप कास्ट करेंगे my collection view cell class के अंदर। अब हम ऑब्जेक्ट के थ्रू उसकी माई इमेज के थ्रू इमेज को सेट करेंगे। डेटा कहाँ से आएगा, यूआई इमेज के थ्रू नेम्ड पैरामीटर को यूज़ करेंगे। डेटा आएगा कैटेगरी लिस्ट में से, कौन सी item index part dot row के थ्रू असेस करेंगे उसका पर्टिकुलर एट्रीब्यूट कैटेगरी इमेज। तो यहाँ पे अब हमने सेल के थ्रू उसकी जो माई लेबल है उसकी टेक्स्ट प्रॉपर्टी को सेट करना है। डेटा कहाँ से आएगा, कैटेगरी लिस्ट में से आएगा, कौन सा डेटा वो हम इंडेक्स पार्ट डॉट रो के थ्रू असेस करेंगे और यहाँ पे कौन सा एट्रीब्यूट कैटेगरी नेम, और इस सेल को जो है वो हम रिटर्न करेंगे। तो चलिए ये कोडिंग जो है हर एक सेल के अंदर जो डेटा है उसको किस तरीके से मर्ज करना है उसके लिए हमने कोड किया है। अब हम यहाँ पे एक मेथड और इम्प्लीमेंट करेंगे ताकि हर एक सेल को हम जो है हर एक साइज़ के अकॉर्डिंगली जो है वो यहाँ पे इम्प्लीमेंट कर पाएँ। हम हर एक रो के अंदर तीन कॉलम्स जो हैं वो डिस्प्ले करवाना चाहते हैं कैटेगरीज के, तो उसके लिए यहाँ पे हम एक कोड लिखेंगे सिंपल सा। यहाँ पे आपने लिखना है साइज़ फॉर आइटम। तो पहला ही मेथड निकल के आया है, इसको आप एंटर प्रेस कीजिए और इस मेथड को आपने जो है वो कोड करना है। ये वाला मेथड है, कोडिंग बड़ी इजी है। सबसे पहले आपने यहाँ पे साइज़ एक वेरिएबल के अंदर डेटा डालना है। डेटा कहाँ से आएगा, हम जो हमारा Collection View है उसका जो फ्रेम है, उसकी जो फ्रेम की साइज़ है, उसकी जो विड्थ है उसको हम जो है माइनस करेंगे, साथ में उसकी पैडिंग थर्टी और इसको डिवाइड करेंगे थ्री में, ताकि एक पूरी की पूरी रो जो है वो तीन पार्ट्स के अंदर डिवाइड हो पाए। और अब हमने यहाँ पे साइज़ रिटर्न करना है, सी जी साइज़ रिटर्न करेंगे। यहाँ पे सी जी फ्लॉट और सी जी फ्लॉट हाइट जो है वो यहाँ पे रिटर्न करेंगे। सबसे पहले विड्थ होगी जो साइज़ हमारे पास निकल के आया, और जो हाइट होगी वो हम बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे 200 पास करेंगे। तो चलिए अब हम इसको एक बार सेव कर देते हैं। तो ये कोड काफ़ी इजी है, हमने एक पूरी की पूरी रो को तीन पार्ट्स में डिवाइड किया और माइनस थर्टी जो है हमने पैडिंग के लिए यूज़ किया है। तो चलिए फ्रेंड्स थोड़ा यहाँ पे कोड हमारा जो है वो बिल्कुल रेडी है। अब हम इसको जो है वो रन करते हैं और देखते हैं क्या प्रॉपरली निकल के आती है हमारी आउटपुट सिमुलेटर के अंदर। तो ऐप को मैंने रन कर दिया और यहाँ पे अब देखते हैं क्या ऐप हमारी प्रॉपरली बिल्ड हो पाती है। तो बिल्ड बिल्कुल सक्सेसफुली हो चुकी है ऐप। अब हम इसका जो आउटपुट है वो यहाँ पे देखेंगे किस तरीके से निकल के आता है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं बिल्कुल आउटपुट एग्जैक्टली जैसे हम चाहते थे वैसे ही निकल के आई है। अब हम ऊपर जो है वो टाइटल बार, जो नेविगेशन बार के अंदर जो टाइटल बार है उसको हम यहाँ पे यूज़ करेंगे। तो उसके लिए मैं इसको स्टॉप करता हूँ प्रोजेक्ट को, विंडोज़ को अनहाइड करते हैं। मेन डॉट स्टोरी बोर्ड के अंदर अब हमने इस व्यू कंट्रोलर को सिलेक्ट करना है और यहाँ पे आप जो है नेविगेशन कंट्रोलर जो है वो आप ऐड कर दीजिए। तो यहाँ पे नेविगेशन कंट्रोलर मैंने अटैच कर दिया है। अब यहाँ पे येलो ऊपर जो टाइटल है उसके ऊपर क्लिक करेंगे, यहाँ पे जो बार है नेविगेशन आइटम उसको सिलेक्ट करेंगे यहाँ से, और टाइटल के अंदर हम लिखेंगे कैटेगरी लिस्ट। तो चलिए अब इसको दोबारा से रन करते हैं और अब देखते हैं क्या आउटपुट हमारी यहाँ पे प्रॉपरली निकल के आती है। तो यहाँ पे सिमुलेटर के अंदर आप देखिए ऊपर जो नेविगेशन आइटम के अंदर जो टाइटल लिखा है वो भी प्रॉपरली यहाँ पे निकल के आया और जो हमारे कैटेगरीज के अंदर जो आइटम्स हैं वो भी प्रॉपरली यहाँ पे डिस्प्ले हो चुकी हैं। हर एक रो के अंदर तीन कॉलम और यहाँ पे जो व्यू है एक तरह का फ्लिपकार्ट ऐप के जैसा वो यहाँ पे बन चुका है। तो फ्रेंड्स स्टूडेंट, ये आपने देखा है कि किस तरीके से Collection View की हेल्प के साथ आप एक ग्रिड जो है वो क्रिएट कर सकते हैं। अगर आपको आज की एग्जांपल के बारे में नॉलेज मिल चुकी है कि किस तरीके से शॉपिंग ऐप के रिलेटेड जो व्यू है आपने क्रिएट करना है, तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक कीजिए। और अगर और भी वीडियोस हमारे चैनल के ऊपर आप इसी तरीके से देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, बेल आइकॉन को प्रेस कीजिए ताकि हर एक जो आ, आ, वीडियो है वो आपके पास उसी टाइम पे पहुंच पाए जैसे ही हम उसको जो है वो अपलोड करते हैं। तो thanks friends for watching our videos. इसी तरीके से हमारे चैनल के साथ बने रहिए, वीडियोस देखते रहिए, प्रोग्रामिंग सीखते रहिए।